नमो वच्छा यानम, नमो लोए सब साहूनम। निजितो शेवश जड़ अथिरे तने मेरा हूं। परमे सदा थिरे सचे तने ही रहा हूं। अतये वे तने बिने दशा शिवे सऊखे पाने। सतते विश्त्रते घुरु नमन सुसमाधी पाने। सतते विश्त्रते घुरु नमन सुसमाधी पाने। सम्ता पूर्वक जीवन जीते हुए। सम्ता पूर्वक ही इने सभी सन्योगों को कैसे छोड़ सके। इस भावना को जागरत करने के लिए सल्लेखना के उपर अपन चर्चा कर रहे हैं। विश्य यहां तक पहुँच गया। कि सल्लेखना में सरवाधिक आहम भूमिका यदि किसी की है तो वह है सोयपर के भिद विज्यान की। संपुन परपदार्थों से भिन, संपुन पर्यायों से भिन, अपने अनाधी अनंत ग्यानानंद सुभावी भगवान आत्मा को अपने रूप से जानकर पहँचानकर उसमें लीनता की। इसके बिना अन्य सब परिकर इखटा हो जाने पर भी किसी भी कीमत पर समाधी संभाव नहीं है। अपने अपनी समय सीमा में एमान के चलें के निलने कर दिया। यहने मैं अनाधी अनंसत्ता हूँ। मेरे उपर अन्य किसी का रंच मात्र भी ऐसर नहीं है। यह सुईकार कर लिया। और इसके बल पर यह सुईकार हो गया। कि इसलिए मुझे किनी भी संयोगों की, किसी भी प्रकार की शरीरादी की रंच मात्र आवशक्ता नहीं। यह रहें तो रहें, ना रहें तो ना रहें, मेरी सक्ता पर इसका कुछ भी प्रभाव नहीं है। दूसरा, कि जो भी संयोग हैं, चाहे वो शरीर रूप हों, चाहे घरकुट मादी रूप हों, और चाहे अपने को उपलब्द, अपने ही दशाओं रूप ग्यान दर्शनादी का परिणमन हो। ये सभी अस्थर हैं, अशरण हैं और इसी लिए असार हैं। कल अपने अस्थर पर बात की थी, कि जो भी संयोग है, कब बिघट जाएगा। कुछ भी अपन द्रणता से कहनी सकते। कल थोड़ी सी बात आई थी, कि कि यहां भी ऐसी घटना घटी। प्रचनवल में तो नहीं घटी। पर बाद में एक इस मरना आया, एक बार शिवर के समय घटना घटी थी। यह कोई बाहर के महमान थे, प्रताब गड़ अपक किसंगड ऐसे कहीं के थी महमान। तो सुबह नहादो करके पूजन को जाने के लिए पूजन के बस्तर पहन दाई थे। पूजन के लिए पूजन के कपड़े पहन रहे थे और वहीं आपनों को साहद याद हो, सिवर में घटी घटना है। एक बाद सम्भिश शिखर जी के सिवर में भी घटना घटी थे, सागर के व्यक्ति थे, उपर पहुच गए थे, तो अपने जो सबसे पहला नाला ही पढ़तान, कौन सा है, गंदक नाला, सबसे पहला, तो आग गंदक नाले पर बैठे, और वहीं क्यों वहीं। याने कई ऐसे प्रसंग हैं, याने जो शिखर जी की इतनी लंबी चोणी, याने तीस किलोमीटर की यात्रा को गया, पुरा हट्टा कट्टा स्वस्थ बेखती, और पैठते साथी, याने कितना ये सन्योग अस्थर है, यदि अपन अपने चारों और दृष्टी दोड़ा ह इस पर आश्चरियों की इतने दिन तक ठिका कैसे है, याने कैसे छूट गया, इस पर आश्चरियों की जहां निरंतर उत्पादवे चल रहा है, उत्पादवे सुभावी इसका है, तो इतने दिन तक ठिका कैसे रहा है, इस पर आश्चरियों, ये निरंतर अपने को ख्याल में रहे तो इन संयोगों के प्रतिका आकर्षन समापत होगा यह अस्थरता और ऐसे असरन था कि जो भी संयोग है ना अपन उसके लिए शरन दे सकते हैं और ना ही वह अपने लिए शरन दे सकता जो भी जिसका हो रहा वह पूर्णतया एका की ही भोगना पड़ता मेरे में भी जो भी होगा उसका फल पूर्णतया एका की भोगना है और अन्य में भी जो भी होगा उसका फल उसे पूर्णतया अकेले ही भोगना पड़ता जो साथी हैं वो उसमें रंच मात्रवी बटवारा करके भुगतवाने में समर्थ नहीं हो पाते यहने कोई भी कुछ भी मदद नहीं कर पाता इस दृष्टी से अधी देखा जाए तो जितने भी साइयोग हैं उने से अपने को बड़ा अथवा छोटा मानना वास्तों में यह अपनी बहुत वड़ी अनाथ प्रिवर्द्धी को आस्त्रह देना है यहने इसे तो अपन अनाथ बन रहे हैं नियम सार में एक इस लोग आता है टिका मैं अनाथ है ओ सनाथ कि सन्योगों की अपेक्छा से तो यह आत्मा अनाधी काल से अनाथ दसा कोही पा रहा पर यदि अपने भगवान आत्मा को सुईकार कर ले तो चुकि भगवान आत्मा अनाधी अनंत बिद्धिमान है तो उसको सुईकार करने से सनाथ पना ब्यक्त होगा और वो है सनात पना ऐसा कि अनन्त अनन्त काल तक के लिए कभी भी अनाथ ना हो यह एक मात्र आत्मा ही परम शरण भूद है कि जिसके बल पर अनन्त अनन्त काल तक के लिए फिर कभी शरण भीहीन नहीं होना पड़ेगा एक आत्मा ही अनादी अनन्त सवभाग शाली पदार्थ है कि जिसके बल पर अनन्त अनन्त काल तक सवभाग सुरक्षित रहे सकता अन्य कोई भी इसको सनात बनाने में सक्षम नहीं है कोई भी इसको सवभाग शाली बनाने में सक्षम नहीं है इसका निर्णय करना, इह संयोगों की अश्रण ताका निर्णय, अब इससे आगे की बाद, कि चुकि संयोग सब अश्रण हैं, कोई भी मदद देने में सक्षम नहीं है, इसका मतलब कि ये हमारे लिए पूर्णतय असार है, अकिंचित कर हैं, यह इनसे हमें कुछ भी उपलब होने वाली नहीं है, अनन्त अनन्त परपदात मिलकर के भी, हमें रंचमाद दुखी करने में समर्थ नहीं हैं, यदि हम सोयम दुखी ना हो तो, यदि हम, हाँ बोलें, हाँ, इसलिए सब पदात अपने लिए असार हो गए, यह जब कोई किसी को सरन्ट देही नहीं सकता, कोई किसी की सोयम की सरन्ट छीन नहीं सकता, तो दूसरे का मेरे लिए क्या असर रहा यानि दूसरा मेरे लिए क्या कीमत रखेगा पर जैसे लोक में भी ऐसा कहते हैं कि आप अपने घर के बड़े आदमी होंगे आप अपने घर के राजा होंगे आप अपने घर के धनी होंगे पर मेरे लिए क्या मुझे तो मेरे पास जो होगा वो मिलेगा तो आप अपने घर के राजा तो मैं मेरे घर का राजा पर आपका धनी पना मेरे लिए कुछ कीमत नहीं रखता परद्रव्यसू लोष्टवत केने दोसरे का धन तो मिट्टी के धेले के समान है कि जैसे मिट्टी का धेला हमारी कोई आवशक्ता पूर्ति नहीं कर सकता है तो किसी भी आवशक्ता की पूर्ति नहीं कर सकता है इसका मतलब आपका धन मेरे लिए असार हुआ निसार हुआ अक यहां कोई भी बस्तू किसी दूसरी बस्तू के लिए कुछ भी मदद सहायता नहीं कर सकता किसी भी रूप में कोई भी तो जब किसी भी बस्तू का किसी दूसरी बस्तू के संदर में कुछ भी हस्तक शेप नहीं है तो उस एक बस्तू के लिए दूसरी बस्तू का होना और नही होना क्या कीमत रखेगा एने पूर्णतया असार है एने मेरे लिए आप पूर्णतया असार आपके लिए मैं पूर्णतया असार क्या क्या कीमत है जब मेरी आप में कुछ नहीं गया जिए दुख भोग रहें वह किनी सैन्योगों के मिलने अत्वा नहीं मिलने के कारण भोग रहे ऐसा रंचमातर नहीं और जो भी सुख पाएंगे वह किनी संयों के मिलने अत्वा नहीं मिलने के कारण पाएंगे ऐसा रंचमातर नहीं यहने अनन्त अनन्त जिने अपन पृतकूलता कहते बुरा संयोग कहते तो यसे अनन्तनंत प्रत्कूलता हैं अनन्तनंत बुरे संयोग मिलकर के भी मुझे एक समय के लिए भी दुखी नहीं बना सकते और जिने अपन अन्यकूल संयोग कहते अच्छे पदार्थ कहते ऐसे अनंतनंत सिद्ध भगवान मिलकर के भी मुझे एक समय के लिए भी सुखी नहीं बना सकते यहने मैं सुखी रहूं कि दुखी रहूं यह पूरा मेरे उपर निर्भर है मेरे उपर आधारित है अन्य संयोगों के उपर रंचमात्र आधारित नहीं है तो किस संयोग को अच्छा कहूं और किसको बुरा किसको मिलाने का प्रयास करो और किसको हटाने का नहीं आत्म की रतन में पढ़ते नहीं बहुत सुंदर पंक्ति है सुख दुख दाता कोई ना आन मोहे दा गेरोसे दुखे की खान क्या लिख रहे हैं सुखफधाता कोई भी आनन 상ण नहीं अन। कोई दूसरा पडात सुखफव दुख्का देने वाला नहीं है। ये घर कुटम में मिल गया ये हमें सुखी कर रहा है। इस वच्ट सरीर मिल गया इसलिए हम सुखई हैं। भरपूर धन पैसा मिल गया, इसलिए हम सुखी हैं, तो वहां क्या लिख रहे हैं, सुख दाता आनना, कि सुख को देने वाला कोई दूसरा नहीं है, और ऐसी दुख दाता, कि ये सरीर में बीमारियां घिर गई हैं, इसलिए हम दुखी हैं, एक घर कुटों अच्छा नहीं है आज्या का पालन नहीं करता, इसलिए दुखी हैं, इस सेवर शुष्षा नहीं कर रहा है, इसलिए दुखी, तो क्या लिख रहे हैं, कि दुख दाता आनना, कि दुख देने वाला अनन कोई नहीं हैं, तो क्या है, मोह जाग रुष दुख की खान, कि मेरे अंदर जो मोह रा सम्मेक चारत रूप दशा, बीतरागता रूप दशा यह सुख की खान है और इससे विपरीत मोहराग देश के परियाम यह दुख की खान है, अन्य कोई भी सञयोग का होना अथ्वा नहीं होना ना दुख का कारण है ना सुख का कारण है, इसलिए संपुन सैयोग मात्रही मेर दिए अकिंचित कर हैं पूणतय हैं अकिन नहना कि seven आपने कि पर बंच पर्मेस्ति तभी एक सब्सक्रा आकर करें है और कि Jenी हम सखी ना हो अपने सर उप को ना समझे cooking आपने सब्सक्रण को अपने रूप से जानकर मानकर उसमें लीन ना हूँ तो उन अनंत पंच परमेश्टियों में भी ये ताकत नहीं है कि मेरे एक समय के दुख को मिटा दीने तो मेरे सुक के लिए पंच परमेश्टियों क्या कीमत में रह गए पर क्या उनका बर्चस रहा है अगर नगर नहीं हो गए उनकी सत्ता मेरे लिए कुछ भी कीमत रखने वाली नहीं हुई और ऐसे ही यदि मैं मोहराग दिशरूप परणमित ना हूँ स्वरूप लीन रहूँ तो अनन्त अनन्त प्रितकूल प्रिसंग भी मुझे दंचमात दुखी नहीं कर सकते अनन्त अनन्त बिगन बादाएं भी एक छण के लिए भी मुझे आकुलित नहीं कर सकते तो इन अनन्त अनन्त प्रितकूल ताओं कि क्या कीमत रही मेरे दुख के लिए कुछ नहीं यह न कोई खरा कोई बुरा नहीं बस तु बिबे दे सुभाओ है तु ब्रिथा अबिके लपटाने उर में करते लागे उपाओ है कि कौन यहां अच्छा है, कौन यहां बुरा है, किसको तो सुख का कारण मान रहा है, और किसको दुख का कारण मान रहा है, जगत में बस्तुएं होती हैं, द्रब होते हैं, कोई सुख अत्वा दुख के कारण नहीं होते हैं, सुख अत्वा दुख के कारण तो अपन अपनी वेप्रीत मान्नता से मान लेते हैं पर मूल में वो सुखतवा दुख्वा कारण नहीं है इसका मतलब अब हमारे सोखोद वह दुख्टे रूप में पूर्णते हैं अकिन्चित करें असार हैं और यह यदि द्रिनता से समझ में आ जाए निरनय हो जाए इसकी प्रतीती हो जाए तो क्या परिस्तती बनेगी फिर किसके उपर कशाय करें अभी अपने को लगता निए दुख्य का र और यह सुख्य कारी तो इनको बनाए रखो और यदि इनके हटने का प्रिसंग आवे तो हर कीमत पर ना हट पावे इस दिशा में प्रियास करो इसलिए तो इसारा चल रहा ना अपना धन्संपत्ती की ओर इतने आकर्शत हो रहे हैं घर कुटुम में इतने लीन हो रहे हैं यह उनके अनेका नेक पापों की अनमोदना करके भी जो उसमें लगे रहे हैं उसके पीछी कारण क्या है अपना बोलो मातर इतना ही तो है ना कि यह जो बेटा है बुड़ा पे में सुखी करीगा हमें यह जो पत्नी है यह आगे जब हम आसमर्थ हो जाएंगे और चुकि इ यह हमारी बुड़ा पे में सेवा करीगी इसलिए उसके हर काम की अनमोदना करने को तयार है हर प्रकार की गुलामी करने को तयार है यह अपने उंगलियों पर नचा सकते हैं वो बेटे किस भाव के बल पर कि बस उने पता रहे कि पिता को यह भाव अंदर में समा गया कि बुड़ाप को कि बुड़ाप करने को तयार है वो हमार में पर कितने पापो की अनमोदना करने को तयार है कितनी उनकी गुलामी सुईकार करने को तयार, जैसा कहें बैसा करने को तयार, उनने का नहीं पिता जी इतनी देर तो यहां बैठना पड़ेगा, इतनी देर को तो दुकान पर बैठना पड़ेगा, कि नहीं बेटा इस समय तो हमारे स्वाध्या चलता कि नहीं कुछ नहीं, आ आपनी हमारे घर में रह रहे तो इतनी देर को तो यहां बैठना पड़ेगा हमें भोजन करने जाना है ना ठीक है बीटा बैठेंगे एक छण में स्वाध्य के छुट्टी करके बैठने को तैयार हो जाता है बहु ने का कि नहीं माँ साब इस समय तो यहां रहना पड़ेगा क तो बोलो क्या करें बेटों को पढ़ाएं के नहीं पढ़ाएं ठीक है बीटा फिर बैठते हैं हम तो क्यों इतनी गुलामी सुईकार करने को तैयार हो ही वह माँ साब सहारा तो यही है बुड़ापे में कौन सहारा देगा अभी यदि इनकी इच्छा के विरुद्ध चले को और हिनके मन से उतर गहीं तो कौन बुड़ापे में सहारा देगा इसको लेकर तो इतने गुलाम बन रहा है न को पना 24 गंटे का जीवन देख न तो स्वयम सवेच्छा से गुलामी सुईकार कर रहे हैं बस इतनी सी शल कि हैं तो सहारे देने वाले यही बुड़ापे में मदद तो यही करेंगे खोटा बेटा खोटा दाम समय पढ़े परावे काम काम तो यही आएगा पेशले कुछ समाल के रखो कुछ इसका मन बना के रखो कितनी गुलामी कर रहे और यह सीक्रत हो जाए सक्थ कि यह सब असार है मेरे सुख और दुख में इनकी कोई कारणता है ही नहीं तो फिर गुलाम बनने का परिणाम आएगा हम तो अपने इसाब से जिंदगी जीएंगे अब इसमें तुम्हारा कारिकम सेट होता हो तो बोलो इतने से इतने वज़ तक स्वाद्द्य करेंगे इतने से इतने वज़ तक सामाइक करेंगे वो इतने से इतने वज़ तक ही हम मातर तुम्हारे धंदे में सयोग दे सकते तो मैं सुख कार हो तो खीक नहीं हो तो तुम्हारे तुम जाना ये फिर हम तो मैं इनकम का लाव नहीं देंगे फिर उसका percentage नहीं देंगे मत देना पर हम तो इस हिसाब से कारी करेंगे इसके अत्रिक्त कारी करने के लिए हमारे पास कहीं कोई अवसर नहीं कितना सुतंत्र हो जाए जीवन कितना स्वाधिन हो जाए यह लोकिक जीवन में कितना सुतंत्र स्वाधिन हो जाए और पार लोकिक 24 गंटे में पूरे पापों को लगा ने पांचों इंद्री संबंदी और पांचों हिंसा जूट चोरी कुशीर परिगरे सभी पाप कि अपने लिए तो बहुत कम करते हैं और दूसरों के लिए ज्यादा कर रहे हैं कि अधियों खुश रखने के लिए इंसे हमारे आगे कीसं मंद जुड़े हुए हैं दूस, और इसक उल्ठासीत्ता ना खाए और उन बेटों को उल्ठासीदा खिलाने को तयार when तो उल्टी सीधी कमाई ना करें, बेटों के लिए करने को तैयार किने, इनको जोड़के जाना है ना, तो उसके लिए तो साधारन से हम कमाई करते हैं, तो उतने से भी हमारी आवश्चतनों की पूरती हो जाती, पर इनको देना है ना, इनको तो भी इनके उपर बहुत पड़ाई का, लिखाई का, पालने का, पोस्ने का, तो कितना कितना अन्याय करके उनके लिए कर रहा कमाई, जोवीस घंटे का अधी अपन रीक्षण करें, तो जितने जो भी अपने जीवन में पाप हो रहें, अपने लिए कितने हैं, और दूसरों के लिए कितने हैं, यह परसेंट निकालेंगे तो अपने लिए एधी मुश्किल से 15-20 परसेंट निकलेगा तो उनके लिए 80-85 परसेंट निकलेगा पूरा देख लेगे हर एक में जब भोजन पानी का हो चाह नहाने ध्वानी का हो कि हमाई माता मैंने है न नियम ले लें सब अश्टमी चतुरदसी को अपन तो सावन नहीं लगाई तो सावन नहीं लगाई और वह घर में छोटा पोता हो तो सावन से नहीं लाए किसे काम चलेगा तो स्वेम ने तो सावन नहीं लगाई हिंसा तो नहीं की पोते के नाम पर अब पाप किसके सेरे आएगा है यिसा अज तो अश्टमी का तो चतुरदस्टी का देने है तो आज तो हम सबजीयां हरी सबजीयां नहीं खody तो स्वेयम तो नहीं खाई जिसा वो पोता का तो हरी सबजी के वेना चलता ही नहीं है उसकी तो बना आलू ये तो बना के खिलाना ही पड़ेगा तो गोलो किस के लिए जादा पाप हुआ किसा वाद चतर दसी है तो आज तो हम पूरा एकासन रखेंगे तो आपने अपने लिए तो साम के लिए कुछ भी आरंब परिग्रह नहीं किया और बेटे बहुँं के लिए नाती पोतों के लिए सबन के लिए तो करके दे नहीं पड़ेगा 24 घंटे का पूरा निरीक्षण करेंगे तो अपने लिए किये हुए पाप तो मुश्किल से 15-20 परसेंट निकलेंगे और बाकी सब कुछ दूसरों के लिए ही निकलेंगे और आश्चर ये कि वे दूसरे बात नहीं कर रहे हैं अपन अपनी स्वेच्छा से बात होके उसमें आश्चर तो यह हँए ऐसा हार एक में लगा ले न अके लिए बात घर कुट्ब में परी लागो नहीं पढ़ती पुरां परवस पर लागों पढ़ती मालो बिलकुल आप दूसरे ही संसकारों में हैं आपन दूसरे जाती वाले पुरा पड़ोसी वाले दूसरे जाती वाले अब उनके कुछ भी कारिक्रम होता मालो एक हिंदू है अब उनने कोई भी शिवरात्री कारिक्रम किया और पुरा पड़ोसी के नाते आपको बुलाया आपको पक्का विश्वास किये कोई देवता नहीं है आप किसी भी रूप में उने सुईकार भी नहीं करते पर फिर भी जाते हैं, क्यों जाते पर इसाथ पड़ोसी है उनकी कारिक्टर में नहीं जाएंगे तो पर कभी समस्य खड़ी हो जाएगी और कभी भी काम पड़ता है तो जो दूर नाते रिष्टेदार बैठे बेथोड़ी ततकाल काम आते ततकाल काम तो पुरा पड़ोसी आते हैं तो सोचो इस भावना को ले करके ग्रीत मिथ्यात का पोशन कर रहे जानते समझते भी समझ रहे कि ये कोई देवता नहीं है ये कोई मासिवरात्री पर्व नहीं है ये कोई उत्सव मनाने लाइक नहीं है पर फिर भी एक मातर सभाव ना से पड़ोसी को खुस्तो रखना क्योंकि काम तो यही आएगा वो ना तो रिस्ते दाट उतनी दूर बैठे हैं जब कोई पिरसंग आएगा तो बे थोड़ी आएंगे दोड़े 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 तो ततकाल यह आएंगे अब ऐसा हार एक में लगा है उनके शादी में विवाय में कितना कितना यह बेर्थ की पराधीन था कितनी अपन कर रहे स्वेच्छा से वो पड़ों से बाद नहीं कर रहा मालो आप नहीं जाएं तो वो भी तो जानता है ने कि जैन है इन देवताओं को मानते तो हैं इसे उसे भी पता ही है पर फिर भी अपन मात्र इस शल्ले के पीछे के नहीं जाएंगे तो आगे का ब्यविहार कैसे ने भेगा इसके पीछे करने को तैयार बैद डॉक्टरों का भी या भी कोई बीमारी नहीं हो पुरा पड़ोस में कोई डॉक्टर रहता हो तो कभी भी कोई तियोहार पर बराबर भेंट बगर देना मिलने जाना उसको बुलाना कोई नातिर इस्तिदार नहीं है आपका जाती काई नहीं हो माल दो याने नातिर इस्तिदार होना तो दूर आपकी जाती काई नहीं है फिर भी उसके साथ संबंद क्यों बना की रखना चाहे थे जरूरत पढ़ने पर काम आएगा ना और किस तरह का संबंद जो उसको अनकूल है जो हमें अनकूल है वो नहीं यहने अपन बजार का कुछ भी नहीं खाते हो और उसके यहां भेंट देने जाएंगे तो पैकेट कहां से आएगा अपन अपने बच्चों को चॉकलेट नहीं खिलाते हों टॉपी नहीं खिलाते हों बजार के बिस्किट नहीं खिलाते हों और उनके बच्चे का बर्तडे हो और ये कोई चीजें देने का भावाव आएगा तो कौन सी? तो घर के बने बिस्किट नहीं है, सब घर के बने उनके आँ क्या सोभा देंगे, तो बजार का पैके का, पार लेके बिस्कुट लेके आएंगे, क्या आप खेलाते हैं अपने पोते को, नहीं हम तो बिल्कुल बना, कभी बेद पोते को खाने वह बिस्कुट तो घर पे बना पर बजार के तो नहीं और उसकी यहां देने के लिए कि क्यों यह गुलामी कर रहे हिंसा अधी पापों की अन्मोदना क्यों करने का परिणा मा रहा है यह सब काम तो यह पास का ही डॉक्तर आएगा ना हमारा फैमली डॉक्तर तो दस के दूर मिटा दूर रहता है तो थोड़ पर अपन उस आउसर के लिए तैयारी अभी से करते रहते हैं ऐसा हर एक में लगा ले बकील रहता हो तो बकील इंजिनियर रहता हो तो जो जो भी रहते हैं जिन जिन से अपने को काम पढ़ने की संभाव न दिखती है तो कितनी गुलामी करते रहते हैं सुछ्छा से उनकी और से कुछ भी नहीं है वाफर किनी साब आप हमें खुश रखिए अपन सुयम किनी कभी काम पड़ा तो यह काम आएंगे और इसके लिए कितना करते रहते क्यों करते रहते कि लगता यही तो हमारे सुख दुख के कारण है ना इनकी खुशी हमें सुखी करने में निमित बने बस इतनी से शल्ले के पीछे अपन इतनी गुलामी करते और यह समझ में आ जाए कि यदि हम में मोहराग देश परिणाम ना हो तो दुनिया की कोई भी कीमत हमें दुखी नहीं कर सकती और यदि हम में बीतराग परिणाम ना हो तो यह दागिद्वेशी मोही जीव तो दूर ही रहो साक्षात पंच परमेश्ठी भी आजा तो भी वे हमारे एक समय के भी एक दुख को नश्ट करके सुखी नहीं कर सकते हैं यह सारे संयोग सुख और दुख के लिए सुख और दुख के लिए पूर्ण तया अकिंचित कर हैं यह सुख दुख दाता कोई नान मोह और यह सब्त रहे तब कहीं जाकर के इन संयोगों पर से दृष्टी छूटेगी तब कहीं यह असरण लगेंगे तब कहीं इनकी ओर का आकर्षन नश्ट होगा तो फिर क्या होगा आकर्षन फिर कि बस दो ही शरण लगेंगे सुध्धात्मा और पंचि गुरु पर पंचि गुरु भी शरण तो लगेंगे न अभी तो आप कहरते बेभी हमें रंचमा सुखी नहीं बना सकते और अब तो बात आगी न वहीं इस रूप में नहीं इस रूप में शरण लगेंगे कि यदि हम उनकी शरण में जाएंगे तो बे अपने पास रखेंगे नहीं बे अपने में उलजाएंगे नहीं हमें बे बताएंगे कि भाईया यहां कहां उलज गया तुम तुम मेरे जैस अनंत भईभा समपन है मैं तेरे सुखको करने में और दुखको मेटने में रंचमाद सक्षम नहीं तुही यदि चाहे तो अपने को दुखी बनाए रख सकता है तो यदी तुझे सुखी होना है तो तुण अपने में जा बस इतने के लिए वे शरें कैने वे हमें ना तो अपने पास उलजाएंगे ना अन्यत्र उलजाएंगे वे सीधा लोटा देंगे हमें अपने में कि यदि तुझे सुखी होना है तो एक मात तेरी अपनी ही सत्ता ऐसी है कि जिसमें लीनता के बल पर तो सुखी हो सकता अन्यतर कहीं भी तुझे किसी भी रूप में शुक मिलने वाला नहीं है ये सतरदवे प्रेड़ना देंगे इसलिए उनकी सरण कहीं लड़की के संदर में कहा जाता ना कि लड़की को दो ही सरण एक पती का गर पिता का घर तो पिता का घर भी सरण तो है ना इनि वो शरण रहने के लिए नहीं यदि कभी पती के घर में रहते रहते उप गई कोई जगड़ा आदी हो गया और उसको लगा कि नहीं मैं तो यहां नहीं रहूंगी और यह सोच करके यदि पिता के घर में जाए तो पिता समझा बुजा के उसे पती के घर बापिस कर यदि अन्यत्र चली जाए तो तो स्तरवत सील के लुटे रही बैठे हैं पती के घर भेजने में सक्षम कोई होने वाला नहीं तो इसलिए पिता के घर जाएगी तो पिता अपने घर रखेंगे नहीं समझा बुजा करके उसकी समस्या का समाधान करके उसे पुना अपने घर में भेज देंगे इसलिए पिता का घर शरण तो पंच परमेश्थी भगवान अपने पिता उसे हम आत्मा या नादियान पती तो इस घर में हम नहीं रह पा रहे हैं तो पंच परमेश्थी भगवान की शरण में जाएंगे तो बारं बार समझा बुजा करके बस्तू के मिलने वाली नहीं यदि तो सुखी होगा तो एक मात्र अपने स्वरूप में लीनता के बल पर अन्यत्र कहीं से भी सुख मिलने बाला नहीं ऐसा करके भी बापिस लोटा देंगी अपने घर में इसलिए उनको शरण कहा तो बस जगत में यदि कोई शरण है तो दो ही बास्त बास्विक सरण तो अपना स्वरूप और आपचारिक सरण कि जहां से फिर हम अपने घर में लोट आवें बेपंच परमेश थी अन्य कोई भी परपदार तो रंचमात सरण भूत नहीं यह तो मोह के ओदैसे सरण भूत जैसे लग रही और यह अदि जच जाए बात तब कही करके सारी गुलामी छूटे काली सब दुनिया भी तो हमें अच्छा Mozart कहते हैं एकले हमें थोड़ी अच्छा ला कहते हैं इन्यूछ सुखदाई यह हमारे लिए बुरे दुखदाई त permit ऐसा हम ही अगले कह रहे हों और नहीं हैं दुनिया हमें भी कहतीं किसा हमारे लिए सह तो ब्यभिहार चल रहा ना वास्तों में ब्यभिहार ही राग देश परके बस्तु श्रुप परक नहीं है इस ब्यभिहार में राग द्वेश ही काम करता है यह अच्छे हैं इसलिए दुनिया अच्छा कहती ऐसा नहीं है हम बुरे हैं इसलिए दुनिया बुरा कहती ऐसा नहीं है तो क्या है कि जिसको हमारे प्रति राग होगा वो हमें अच्छा कहेगा जिसको हमारे प्रति द्वेश होगा वो हमें बुरा कहेगा और हम कैसे कि अच्छे बुरे से कोई लेना लेना नहीं यह जिसके मन में राग ज्यानत रायजी से पूचा, ज्यानत रायजी से किसने पूचा, सब आपको कोई अच्छा कहते हैं, आपको भी बुरा कहते हैं, आप बास्ता में कैसे अच्छे हैं के बुरे, यहने आपकी संपर्ग में रहने वाले लोगों से पूचा, तो किनी ने तो आपकी बहुत बहुत सब् αυτό सर्द बहुत विश्यती और किनीützen तो बहुत निंदा की के तर्म का ढ१ों करते हैं मढ़ेल अपने भो धर्मात्मा मानते हैं ऐसे हैं इसे हैं आप मून में कैसे हैं तो भी कहते हैं राग भार पर तें सजन जाने द्वेश भावतें दूर जन माने राग द्वेश दो ममनाही ध्यानत में चेतन पदमाही क्या लिख रहे हैं? कि जो हमें सज्जन कह रहे हैं ना मैं सज्जन हूँ इसलिए नहीं उनके मन में मेरे प्रती राग है इसलिए जो ये मुझे दुर्जन कह रहे हैं ना तो मैं दुर्जन हूँ इसलिए नहीं उनके मन में मेरे प्रती द्वेश है इसलिए ये जो मुझे अच्छा बुरा कह रहे हैं तो ये वो अपने अपने मन का दिगदर्शन कर रहे हैं में अच्छा बुरा हूँ, इसलिए अच्छा बुरा कह रहे ऐसा नहीं, तो आप कैसे हैं, कि ना मैं राग वाला हूँ, ना मैं द्वेश वाला हूँ, मैं तो एक चेतन पदमा हूँ, मैं तो एक चेतन सुभावी भगवान आत्मा, ग्याननन सुभावी भगवान आत्मा मैं तो एक जीव द्रब हूँ, जीव तत्तों, अच्छा बुरा क्या होता? याने द्रब कोई अच्छा बुरा थोड़ी होता? अच्छा बुरा कहना ही रागदेश का प्रतिक, अच्छा बुरा शब्द ही रागदेश को लेकर के खड़ा होता, तो मोल में कोई अच्छा बु आचर कुंद कुंद स्वामी ने प्रवचन सार में पुण्न का उदय भी सुखी करने के लिए अकिंचित कर ए प्रक्रण लेखा बहुत लंबा चोणा यहने करीब 65 मीं गाथा से और 65 मीं गाथा तक प्रवचन सार में करीब 15-16 गाथां तक यह प्रक्रण लेखा उसकी टीका करते हुए अमरे चंदर स्वामी ने भी बहुत अच्छा विश्लेशन किया तो यह लिखते हैं उसमें कि यह जो शरीर और सन्योग हैं यहने शरीर मूल और इसके साथ ए घर को टमबा दी यह सब आत्मेक अतिंद्री आनंद के लिए तो पूनतया अकिंचित कर हैं ही आत्मेक अतिंद्री आनंद तो पूनतया स्वाधीन है ना तो उसके लिए तो पूनतया अकिंचित कर हैं ही इंद्री जन्न सुख के लिए भी पूनतया अकिंचित कर आत्मेक अतिंदरी आनंद तो इन सबसे मिलने वाला है यह नहीं वह तो पुनतया स्वाधीन तक तो पुनतया स्वरूप लीनता से ही व्यक्त होगा पर जो यह इन्दरी जन्न सुक हमें ख्याल में आ रहा है इसका भी कार्ण ये शरीर नहीं है इसका भी कारण घर को टुम्ब नहीं है इसका भी कारण धन्धान इसके लिए पूनते अकिन्चित कर यह तो दोनों ही प्रकार के सुख के लिए अकिन्चित कर ही है बहुत अच्छी से दिशिद्धिकी तरक्युक्ति आधी से बहुत मारमिक टंक से करीब 15-16 गाता हो तक प्रकरण लिया उसके टीका में इंद्रे आधी को भी लेकर के इंद्रे आधी जो भी थोड़ी बहुत सुखी देखे जाते हैं इंद्री जंद सुख तो ब्योस बैकरिक शरीर की कारण नही है सुखी जो वो कशाएं थोड़ी कम है ना उसके कारण सुखी है और इंद्री जन्द सुखी किसलिए है वहां तो बैकरिक शरीर है इसलिए नहीं जो वहां सप्रकार की सुविधाएं हैं कमाना नहीं पढ़ता खाना नहीं पढ़ता सब तरह के बिल्कुल यह बन सामगरी क्या है यह बाहर सामगरी नहीं यह बाहर सामगरियों के अनकूलता नहीं रागादी विकारी भावों की कमी और जब रागादी विकारी भावों की कमी इंद्री जन्द सुखी कारण है तो इसका मतलब रागादी विकारी भावों का अभाव अतिंद्री जन्द सुखी कारण होने का तो सवाली खड़ानी होता और जब ये सामगरी इंद्री जन्द शुक्की भी कारण नहीं दही तो इंद्री संबंदी अत्वा अलोग दुख्की भी कारण सामगरी कैसे होगी यह यह बाह सामगरी बाह संयोग ना सुक्का कारण है ना दुख्का कारण है यह सु सुखी होना तो उसको नश्ट करें और उत्रोतर कम होगा तो उतने इंद्री जन्द सुखी कहलाएंगे तो सुखदुक कारण कहां रहा यहां अंदर में बाहर की सामगरी सुखदुक की कारण नहीं रही अपने तत्वात सुट से भी इसकी पुष्टी होती है कि बे कहते हैं इस स्वर्गों में उत्रोतर आगे आगे इंद्री जन्द सुख बढ़ता जाता है यह पहले दूसरे स्वर्ग के देव जितने सुख ही लोकिक द्रिष्टी से गुनस्थान की अपेक्छा देखें तो चतुरत गुनस्थान में आति इंद्री सुख प्रगट होगा तो वहा पहले दूसरे स्वर्ग वाला देव जितना सुख ही इंद्री जन्द उस्से आजिक तीसरे चौथी वाला उस्यादिक पांच में छेट में बाला सरवार्ट सिद्धी वाले आहिमेंद्र सबसे अधिक सुख ही तो भी कहते हैं कि सुख तो उत्तरोतर बढ़ गया इंद्री और सामगरी उत्तरोतर कम हैं पहले दूसरे स्वर्ग में जितनी सामगरी बाहर किये उससे तीसरे चौथी स्वर्ग में और कम पांच में छेट में में और कम साथ में आठ में में और कम सरवार्ट सिद्धी में तो कुछ ही नहीं सुत्रों ने लिखा गती शरीर प्रभाव शुख द्यूति लेश्या विशुद्धी इंद्रिया बदि विशय तोधिका यह गती शरीर परिग्रह अभिमान यह तो आगे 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 कम होते जाते और इस्थिति प्रभाव शुख द्यूति लेश्या विशुद्धी इंद्रिया और अबदियान का वि कम होती जाती कि और सुक उत्रोतर बढ़ता जाता जैसे सुद्ध क्या हुएno इसे सामग्रिया कि सामंग्रियां अतेंदों शुक्क श॥ किरन नहीं तो क्या थि क्यूंकि शुक्की कारन होती है το जैसे जैसे उपर सांप्र सुक बढ़ रहा तो सामगरी भी बढ़ने चाहिए थी पर हम तो सामगरी कम होती जा रही हो सुख बढ़ता जा रहा तो क्या निश्कर्श निकला कि ये सब सुख और दुक्रूप परिणामों के उत्पन होने में आकिंचित करें एने इनकी कुछ भी अहम भूमिका नहीं है तो जब कुछ भी अहम भूमिका नहीं है तो क्यों इनके संग्रह में उल्चें क्यों इनके बिग्रह में उल्चें कि नहीं सब ये रहना चाहिए ये नहीं रहना चाहिए कि क्या लेना देना है सुख के कारण नहीं है इसलिए रहने चाहिए के लिए कहाँ उशर दुखे कारण नहीं है इसलिए हटाउं इसलिए कहाँ उशर तो जो इनकी स्थती बनती है बनने दो ना सहज सुईकार करने लो न यह रहते हैं तो रहें हटते हैं तो हट जाएं ना मुझे रहने से कोई लेना देना है इनके और ना इनके हटने से कोई लेना देना है जो भी इनकी इस्थति बने मुझे सहज सुईकार क्यों कि मेरा इंसे कोई नाताई नहीं है ना मेरे सुपदक के एक कारण ही नहीं है ना मेरे लिए पुर्णते अकिंचित कर है ना तो जब अकिंचित कर है तो मैं एक समय का भी ओपियोग इनको हटाने अथवा मिलाने में क्यों बरबाद करूं यह यह इनसे पूर्ण निर्प्यक्ष होता हूं इनका यह रहें तो रहें नहीं रहें तो रहें मुझसे अम बंद रखने की आवश्रता नहीं है यह निर्णा हो तब कहीं इन सईयोगों से रिष्टी होती है और तब कहीं जीवन में पवित्रता आएगी विशुद्धी तब जगेगी तो यही सरणबूत लगते हैं तो जैसे बने और बंद हो किने करना पड़े सब्सक्राइब हो एम सब्सक्राइब करना पड़ें तरह की कारण और फिकलते कि इनको फ़केश नहीं हां तो जैसे रहेंगे तैसे रहें रखेंगे जैन्याय करना पड़े जैन्याय चैन्नीति क कोन गिने फिर इसको तो ये सब अन्याय अनीति कब नश्ट हो जीवा सदाचारी में कब बने कि जब ये लगे कि कोई भी परपदात मेरे सुख दुख का कारण किसी भी रूप में है ही नहीं एक मात्र मेरे मुहराग देश के परिणाम दुख के कारण है और सम्मेक दर्शन सम्मेग्यान सम्मेक चारत के परिणाम सुख में और सुख के कारण है ये निरनाय हो तब कहीं ये अपनी खोटी बृत्ति छूटे तब कहीं असार लगें तब कहीं अकिंचित कर लगें और नहीं रहने में भी संभाव जङ सब्सक्राइब इसके बल पर सल्भ न को सकें अभितो अपने को लगता न है यहीं सिरीर तो यह को यह क drapes अन्हें किसे करेंगे ट करेंगे करिए नहीं है धर्म का और करण के पहले अपन चर्चा कर चुक है कि discernay है और देला का कारण हार सन्षारी जीवां कि और किसी डा किसी रूप में कोई ना कोईज शरीर बिद्रित्वीमान तो recycling तो भर मात्मा बंजाते हैं पर गिसी बहुत्य आ tilines carbon के किसी यह रूप लुभी होते तो परभीतो परम्पुझ धर मात्मा भ्रेबात सुखिब देका मतलब इस शरीद नहीं धर्म का कारण। क्या सोगर कारन एक मात्र सीटरक्त той और इसमा शुक कारण और मेटाओर इसके परिणाम दुखमा और दुख्के कारण, तरदी सुख होना है, तरी मोहरागदेश परिणामों को निश्ट करने की दिशा में किया गया प्रयास, यहीं बास्तविक प्रयास, इन समय फुन्य अथभा हटाने में किया गया प्रयास, तो खख पूर्ण थया निरघ्ध-ठ अब इसके बाद अपन चाहिए अपने को अब इसके बाद अपन चर्च इस प्याने सोचना हो कि विसाय तो ऐसे कि मोलता है तो भावना पर रखे समझने के त्रिष्टीची तो इन है कि नहीं बिंदू है बस चार-पांच बिंदू का समझ में आ जाएं बस काम हो गया पर यह मात समझ में आने सी काम नहीं चलता जब तक वो भावना पर आक हैसा ना जगे हैंने अलग अलग एक एक ना एक निए जो है ना इनकों दुखका कारण मान बैठी यह नहीं है दुखके कारण इनके प्रतिजों मेरा द्वेस चलनां वह दुखका कारण है इन पंच परमेश् जब कोई बीमारी आती है तो इसको मिटाने के नियए डॉक्टर ही शरन होता है अने तो कोई नहीं मिटा पाता तो समाल देना सार की एक राखेट पर पानी फिर गया एजिस समय डॉक्टर की शरन ली उस समय भी लगे की वास्तव में डॉक्टर नहीं है शरन ये जो बीमारी मिटी है ये डॉक्तर के निमित्य के कारण नहीं मिटी है ये निमित्य कारण भी इसमें कोई होगा तो हमारी पुन्यका उदय तो हो सकता है डॉक्तर रंचमात नहीं और उपादान तो तब समय की योग गिता ये निमित्य भी बना तो कौन डॉक्तर नहीं बन तो कितने ही डॉक्टर बैठे रहें कितनी दवाईयां लेते रहें तो भी बीमारी बैसी की बैसी बनी रहती बढ़ भले जाए घटती तो नहीं है तो निमित्य कारण भी कोई है तो डॉक्टर नहीं वह पुढ़ने का उदय है उपादान तो तब समय की यूग गता ऐसी जो बोजन किया वह सुख मिला सुख जैसा लगा तो इसका भी निमित्य कारण अदी कोई है तो वो साता वेद्नि का उदय वो जो आसाता वेदनी की उदीडना में भुक की बादा होई थी ना तो वो उदीडना नश्ट होई और साता का उदाय आया इसलिए थोड़ा से सुख लग रहा है जिस समय इन पदार्तों के बीच में आपन रह रहे हैं इनको संग्रे करते हैं इनको लेते हैं वो समय ये निर पॉस्टी मिली इस पानी से नहीं मिली है यह जो पहले असाता का तीब रुदय चलदा था अब वो उदय बदला है साता का आया है निमित रूप में वो है कारणी ये पानी कारण नहीं है निमित रूप में भी यह उपादान तो है यह नहीं निमित भी यह नहीं है तब कही यह असार लगेंगे, अभी सारवुत क्यों लगते हैं, कि हाँ ठीक है बात तो ठीक है, पर आखर काम तो भोई आता है, भोजन पांज नहीं हो तो पता लग जाएगा, यह को बास्ता में तो कर्म सिद्धानत पर भी अपने को भरोसा नहीं है, आत्मा तो दूर ही जाओं, इस झते कर्मी की बिसंगतिया इशपश्ठ अपन भोग रहे हैं जीवन में, तो भी जो भी यह परिस्थितियां बन रहीं, इनमें मूल निमत्त कारण कर्म का उद़ा है, यह मूलकर नहीं है, यह बात ऻृषी नहीं जश्ती ये दिखते हैं सीदे, तो दिखते हैं तो लगता आथवा मिलाओ तो इसलिए ये सब अशार नहीं लगते हैं, ऐहां क्या कह रहère हैं ? कि यदि ये सारभूत होते तो अनंद अनंद पंच परमेश्टी मिलकरके अभी तक कभी के अपने को शुखी कर गए होते हैं और यदि ये सारभूत होते दुख में, तो अनंतन्त प्रत्कुल प्रसंगे अपने को कभी सुखी होने ही नहीं देते, हमेशा दुखी दुखी बनाए रहते, पर बस तो इस्ति ये कि ये सुख दुख के कारण नहीं है, हम अपनी विपरीत मानताओं से दुखी हैं, वो अप अपनी योगविता से दहें तो ठीक, नहीं रहें तो ठीक, हटें तो ठीक, नहीं हटें तो ठीक, हमारा दोनों के बती संभाव, इन है आपसे, अब अपन कल से आगे बढ़ेंगे, कि शरीर बीमारी से घर जाए तब क्या करना, अभी स्वस्त होने पर तो सब अच्छा लग करेंगे तब, तब क्या इस्थती बनती, तो उस इस्थती में भी अपने परिनाम को कैसे समा लें, कल इस पर अपन चर्चा करें